नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज एक नए विषय पे बात करूंगा, सुंदरता पे बात करेंगे, Beauty Salon पे बात करेंगे, ब्यूटी पार्लर पे बात करेंगे, मेकअप आर्टिस्ट जो होते हैं उनके बारे में बात करेंगे। मित्रों, सुंदरता किसको नहीं पसंद है? वो नेचर की सुंदरता हो, स्त्री की सुंदरता हो, या फिर आ, कोई भी महिला सुंदर से तैयार हो, वो आकर्षक लगती ही है। आइए मित्रों, आज हम लोग बात करेंगे कि कुंडली में ऐसे कॉम्बिनेशन कौन से होते हैं कि व्यक्ति अगर कोई महिला या कोई पुरुष Beauty Salon का काम करना चाहते हो, Beauty Salon खोलना चाहते हो या ब्यूटी पार्लर खोलना चाहते हो, या एज अ मेकअप आर्टिस्ट जो है वो कोई कोर्स कर रहे हों और वो कोर्स करें और आगे फ्यूचर में चल के Beauty Salon अपना खोलें, उसके कुंडली में कॉम्बिनेशंस कैसे देखे जाते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। कुंडली में प्रमुख किन किन हाउसेज को, किन प्लैनेट्स को देखा जाता है, मैं वो भी आपको बताऊंगा। आइए मित्रों, स्लाइड शुरू करते हैं। मित्रों, जैसा कि आप ये स्लाइड में देख रहे हैं, कुंडली में सबसे इंपॉर्टेंट आप देख रहे हैं ये सोल जहां मैंने लिखा हुआ है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। कुंडली में आपकी सोल कितनी पावरफुल है ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसको कितने पॉइंट मिल रहे हैं, आपकी डिसीजन मेकिंग पावर कितनी स्ट्रांग है, ये सबसे इंपॉर्टेंट कहलाती है। उसके बाद क्योंकि Beauty Salon की हम लोग बात कर रहे हैं तो Beauty Salon के लिए ये ट्वेल्थ हाउस को देखना बहुत इंपॉर्टेंट है। कुंडली में ट्वेल्थ हाउस जो है ये ब्यूटिफिकेशन का हाउस है, लग्जरी एक्सपेंसेस का हाउस है, ये बेड लाइफ के बारे में भी बताता है। यहाँ पर क्योंकि ब्यूटिफिकेशन की हम लोग ने बात की तो इस हाउस का कॉम्बिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर तीसरी चीज़, ये गेन्स हाउस जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि कुंडली में ये गेन्स, आपकी इनकम कितनी अच्छी होगी, इसका कॉम्बिनेशन आपके सोल प्लैनेट से और ये ब्यूटिफिकेशन हाउस से कितना क्लोज कॉम्बिनेशन है वो इंपॉर्टेंट है। फिर मित्रों, इस घर में आप देख रहे हैं प्रोफेशनल लिखा हुआ है, ये आपका प्रोफेशनल हाउस है। आप जो प्रोफेशन करते हैं उसके बारे में इस हाउस से पता चलता है कि आपका प्रोफेशनल लाइफ कितनी सक्सेसफुल रहेगी या किस टाइप का प्रोफेशन आप करेंगे। फिर मित्रों, सबसे इंपॉर्टेंट है, कुछ भी करें अगर भाग्य अच्छा नहीं है तो सारी चीज़ें बेकार हैं, तो भाग्य के घर को देखना बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर मित्रों, यहाँ पर ये जो ऑरेंज आप देख रहे हैं, दिस इज योर पैशन, और ये आपका हाथ, क्योंकि अगर आप किसी Beauty Salon में हैं तो उसमें हाथ का सबसे इंपॉर्टेंट काम है। आप किसी को सुंदर तैयार कर रही हैं या कर रहे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपके हाथ कितने अच्छे चल रहे हैं, तो उसके लिए ये, और आपका पैशन कितना है, आप जो आप काम करने जा रहे हैं उसकी तरफ आपका पैशन कितना ज़्यादा है, वो ये हाउस बताता है।
फिर मित्रों यहाँ ये जो स्किल लिखा हुआ है, आपके अंदर आप कितने उस, उस पर्टिकुलर लाइन के लिए कितने स्किल्ड हैं, आपके अंदर वो क्वालिटीज़ कितनी ज़्यादा हैं, वो स्किल कितना ज़्यादा है ब्यूटिफिकेशन किसी को सुंदर बनाने के लिए आपके पास क्या एक्सपर्टीज़ हैं, वो इस घर से पता चलती है। फिर मित्रों ये Service गिविंग हाउस है। Service गिविंग मीन्स आप किसी को भी Service दे रहे हैं, आप ब्यूटी पार्लर खोल रहे हैं, ब्यूटी सैलून खोल रहे हैं, तो you are giving service to someone, अपने कस्टमर्स को आप Service दे रहे हैं, तो इसका रोल बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर आखिरी में ये जो एट्थ हाउस आप देख रहे हैं, इसका रोल सबसे ज़्यादा है। ये अनएक्सपेक्टेड गेन्स का भी हाउस है और साथ साथ में क्योंकि ये प्राइवेट पार्ट्स का भी कारक है और हम स्किन को टोन करते हैं, किसी भी महिला की या पुरुष की, बहुत बार देखा बॉडी मसाज भी हैं और उसके बाद फेशियल्स भी हैं या लेग उसको जो हम लोग ब्यूटीफाई करते हैं वो नाखून से लेकर के और मेहंदी से लेकर के दुनिया भर की चीज़ें, तो वो स्किन पे और बॉडी पे अप्लाई होती हैं, इसलिए एट्थ हाउस का रोल भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है मित्रों, अब मैं आपको बताता हूं कि इसके कॉम्बिनेशंस देखे कैसे जाते हैं। यहां पर मित्रों सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है कुंडली में आप अपने लगन को देखिए कि यहाँ पे सर्वष्टक वर्ग पॉइंट में इस हाउस को कितनी पावर मिल रही है। ये बहुत इंपॉर्टेंट हाउस है कि सर्वष्टक वर्ग पॉइंट में बहुत पावर होनी चाहिए और इसका नक्षत्र अवश्य चेक करिए कि ये किस नक्षत्र में है। कुंडली में ये जो बारहवां हाउस का प्लेनेट है, this is called twelfth house, इसका जो प्लेनेट होगा, ठीक है, उसका नक्षत्र जो हो ये ट्वेल्थ हाउस समझ लीजिए। यहां पर एग्जाम्पल के तौर पे यहां पर नंबर सिक्स लिखा हुआ हो, ठीक है, तो नंबर सिक्स का मतलब बुध हो गया, तो बुध की राशि अश्लेषा हो गया, ठीक है, या रेवती हो गया, इन सब नक्षत्र में क्या आपका सोल का प्लेनेट है कि नहीं, ये देखना इंपॉर्टेंट है। फिर दूसरी चीज, आपका ये प्रोफेशनल हाउस लॉर्ड जो है इसका कॉम्बिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, लगन के साथ बने, इसके साथ बने और साथ में इस गेन्स के साथ में बने, अगर बड़ी इनकम कमानी है इस ब्यूटिफिकेशन लाइन से तो। यहां पर प्रोफेशनल हाउस का इन्वॉल्वमेंट गेन्स हाउस से भी होना चाहिए और कुंडली में लक्ष्मी योग भी बनना चाहिए अगर बड़ा पैसा काम अगर कमाना है तो। उसमें छोटा मोटा काम करना है तो फिर अलग बात है, तब उसकी डिग्रीज, उसके नक्षत्र, ये सारी चीजें बहुत मायने, मेजर लेवल पे नहीं मायने रखती, लेकिन अगर बड़ा पैसा कमाना है तो कुंडली में इन सब का इन्वॉल्वमेंट लक्ष्मी योग के साथ में होना चाहिए, because gains आपको कितने बड़े मिलेंगे वो आपकी महादशा बताएगी, आपके सोल प्लेनेट के साथ इसका इन्वॉल्वमेंट बताएगी, साथ में ये प्रोफेशनल हाउस लॉर्ड और ट्वेल्थ हाउस का नक्षत्र बताएगा कि कितना बड़ा पैसा आप कमा रहे हैं। फिर ये भाग्य भाव का प्लेनेट या तो लगन पे बैठा हुआ हो या तो आपकी इनकम हाउस में बैठा हो, और ये जैसे मैंने पीछे बताया ये इसका डिपॉजिट डिपॉजिटर या जिसको कहें कि गेन्स हाउस का मालिक जो है वो यहाँ पे प्रोफेशनल हाउस में बैठा हो along with twelfth house lord, ठीक है, या इसका स्वामी यहाँ पे आ जाए या ये सारे एक नक्षत्र में हो।
फिर आपका पैशन का मालिक और आपके हाथों का मालिक ये टेंथ हाउस में होना चाहिए, बारहवें घर में होना चाहिए, या फिर गेन्स हाउस में चला जाए, किसी ना किसी तरीके से इसका कॉम्बिनेशन बनना चाहिए। ठीक है मित्रों, अब इसके बाद फिर आता है हमारा भाग्य। हमारे भाग्य का प्लेनेट जो है ये सोल के साथ टच हो या फिर यहाँ स्किल के हाउस में टच हो, और ये स्किल का प्लेनेट इधर चला जाए, ठीक है, पैशन के घर में, या स्किल का प्लेनेट लगन के ऊपर आ जाए, या फिर स्किल का प्लेनेट हमारे गेन्स हाउस में चला जाए या ट्वेल्थ हाउस में चला जाए। Twelfth house means this house. ठीक है, तो ये चीज़ें आपको क्लियर होती हैं कि हमारा इन्वॉल्वमेंट इस पर्टिकुलर सैलून बिजनेस में हम कितने सक्सेसफुल होंगे, वो यहाँ से क्लियर हो जाता है। ठीक है, इसके नक्षत्र देखना बहुत इंपॉर्टेंट है। सर्वष्टक वर्ग पॉइंट चार्ट में हर प्लेनेट की ताकत देखना बहुत इंपॉर्टेंट है। बिना उसके अगर पावर नहीं है, नक्षत्र सारे ट्वेल्थ हाउस से रिलेटेड नहीं है, ठीक है, तो आप उस लाइन में बड़ी सक्सेस हासिल नहीं करेंगे, along with luck, along with gains, along with soul planet. ठीक है, अब यहाँ पर Service गिविंग, ये जो मैं गिविंग Service दे रहा हूँ, ये जो लिखा हुआ है, ये Service का प्लेनेट या तो लगन पे बैठा हुआ हो, आप Service किसको देंगे, आप कस्टमर को Service देंगे, सैलून में Service देंगे। ये Service का प्लेनेट या तो यहाँ पर बैठा हुआ हो एट्थ हाउस में, और या फिर गेन्स हाउस में चला जाए, और या फिर ये सीधा बारहवें घर में चला जाए, तो इसका कॉम्बिनेशन होना बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, पीछे मैंने आपको स्किल के बारे में बता दिया, पैशन के बारे में क्लियरली बता दिया। अब एक हाउस की बात करते हैं, एट्थ हाउस। एट्थ हाउस मित्रों, ये जो है ये अनएक्सपेक्टेड गेन्स का कारक है, और ये जो है ये पर्टिकुलरली इसका रोल बहुत इंपॉर्टेंट है अच्छे गेन्स के लिए भी, सडन गेन्स के लिए भी, और साथ में इस तरह के ब्यूटिफिकेशन बिजनेस के लिए भी। मैंने यहाँ पे बताया आपको, यहाँ पर प्लेनेट शुक्र सबसे इंपॉर्टेंट है, शुक्र, शनि और बुध ग्रह। शुक्र, शनि और बुध इसलिए क्योंकि शुक्र भोग, विलास, सौंदर्य, सौंदर्य प्रसाधन, उन सब के बारे में बताता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपकी कुंडली में शुक्र पावर में हो, शुक्र की डिग्रीज अच्छी हो, शुक्र अच्छे नक्षत्र में बैठा हुआ हो, या शुक्र बारहवें घर के नक्षत्र में बैठा हो, या बारहवें घर में ही बैठा हो, इन तीनों का कॉम्बिनेशन बारहवें घर से ज़रूर होना चाहिए, नहीं तो आप ब्यूटिफिकेशन लाइन में नहीं जा सकते, ब्यूटी पार्लर में सक्सेसफुल नहीं हो सकते। उसकी महादशा इंपॉर्टेंट है, या तो शुक्र की महादशा चल रही हो, या शुक्र की महादशा में शनि की अंतर्दशा चल रही हो, या बुध की महादशा में शुक्र की अंतर्दशा चल रही हो, ये सारी चीज़ें देखना बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर क्योंकि हम लोग अब प्रोफेशनल लाइफ की बात कर रहे हैं, इसमें और चीज़ें इंपॉर्टेंट है। इसमें मित्रों D ten chart, professional chart देखनी बहुत इंपॉर्टेंट है। लग्न मैंने आपको बता ही दिया, लग्न इंपॉर्टेंट है, सर्वष्टक वर्ग पॉइंट इंपॉर्टेंट है।
आत्मा कारक प्लेनेट आपका देखना बहुत इंपॉर्टेंट है। आपकी आत्मा का फोकस कहाँ है, किस टाइप का फोकस है आपकी आत्मा का, वो इंपॉर्टेंट है। वो अरुधा लगन चार्ट से पता चलता है। अरुधा लगन चार्ट एक होती है that tells about your focus, कि आपकी सोल का फोकस कहाँ है। ठीक है मित्रों, फिर महादशा अंतर्दशा इंपॉर्टेंट है। फिर आखिरी में करा कामशा चार्ट कि योर प्रोफेशनल डेस्टिनी चार्ट, आपकी डेस्टिनी बनी किस लिए, आप क्या छोटे मोटा एक जैसे साल दो साल काम करके बंद कर देंगे या इसको जीवन पर्यंत या बड़ी महादशा जैसे बृहस्पति की महादशा, शनि की 19 साल की महादशा, शुक्र की 20 साल की महादशा, ये बड़े टेन्योर के लिए काम चलाएंगे या छोटे उसमें बंद कर देंगे। ठीक है मित्रों, ये इंपॉर्टेंट है, ये सारी चीजें चार्ट बनना। ये बेसिक मैंने आपको इस स्लाइड में बताया, ये हाउसेस इंपॉर्टेंट होते हैं रिगार्डिंग प्रोफेशनल सैलून खोलने के लिए या फिर ब्यूटी पार्लर खोलने के लिए, मेकअप आर्टिस्ट के लिए भी। अब मेकअप आर्टिस्ट के लिए मैं बताऊं, अगर आप कहीं काम कर रहे हैं, आप अपना सैलून नहीं खोल रहे, आप अपना केवल एज अ जो है ब्यूटिशियन या फिर एज अ मेकअप आर्टिस्ट काम कर रहे हैं, तब उस समय में ये स्किल हाउस का प्लेनेट इससे टच में होना चाहिए, इससे टच में होना चाहिए और प्रोफेशनल हाउस से टच में होना चाहिए। ठीक है, क्योंकि ये फिर आपको काम कराएगा, आपको सैलून नहीं खोलेगा। उस समय में ये लक्ष्मी योग उतना बड़ा पावरफुल नहीं होगा, डिग्री में वीक होगा, नक्षत्र में वीक होगा। फिर आप केवल वहां पर एज अ हेल्पर काम करेंगे, आपको तनख्वाह मिलेगी और आप वहां काम करेंगे। तो ये सारी चीजें देखना इंपॉर्टेंट है कि ब्यूटी पार्लर या सैलून आप खोलेंगे या उसमें काम करेंगे। ये सारी चीजें आपकी महादशा, नक्षत्र और उसकी डिग्रीज और अरुधा लगन चार्ट क्लियरली बता देती है। मित्रों आगे चलते हैं एक और एग्जाम्पल, एग्जाम्पल चार्ट के साथ में। मैं कुछ एग्जाम्पल्स देता हूं, मेरे क्लाइंट्स हैं उनकी चार्ट्स में बताता हूं कि किस तरीके के कॉम्बिनेशंस हैं। और मैं केवल पर्टिकुलर एक ये बिजनेस की बात नहीं कर रहा हूं, आप कोई भी बिजनेस खोलने जा रहे हो, अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं, कोई भी बिजनेस आप खोलने जा रहे हो, आप कंस्ट्रक्शन का काम खोलने जा रहे हो, आप कोई मेडिकल की दुकान खोलने जा रहे हो, आप कोई भी गारमेंट्स का काम करने जा रहे हो, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपकी कुंडली में हर प्रोफेशन के लिए एक कॉम्बिनेशन होते हैं प्लैनेट्स के, वो देखने इंपॉर्टेंट हैं। तो उसके आधार पे पता चलता है कि आपकी प्रोफेशनल डेस्टिनी बनी किस लिए, आप प्रोफेशन करने क्या आए धरती पे, क्या सूट करेगा आपको। मित्रों अब ये एक एग्जाम्पल चार्ट लेते हैं, एक क्लाइंट की चार्ट है, ये आपको समझाने के लिए मैंने ये चार्ट ली है ताकि आपको ईजिली समझ में आए प्रैक्टिकल की चीज़ें हैं क्या। यहाँ पर देखिए कुंडली में शुक्र, जैसे मैंने बोला शुक्र ये देखिए स्वग्रही है, अपनी राशि में बैठा हुआ है। शनि मैंने बोला बहुत इंपॉर्टेंट प्लेनेट है, शनि साथ में।
मैंने बोला यहाँ पर Service गिविंग हाउस जो है, देखिए ये Service गिविंग हाउस मैंने ये एरो की है, ये सूर्य यहाँ पर बैठा हुआ है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट हो गया। फिर इनकम हाउस का प्लेनेट, ठीक है, गेन्स का हाउस का प्लेनेट, वो यहाँ पर आकर के बैठा हुआ है। और यहाँ पर ये देखिए Service हाउस का प्लेनेट, ये गुरु यहाँ पर आकर के बैठा हुआ है, ठीक है, ये सूर्य यहाँ पर आ गया, ये यहाँ पर, ठीक है। तो ये कॉम्बिनेशन देखिए। और बुध मैंने बोला, बुध देखिए यहाँ पे ट्वेल्थ हाउस लॉर्ड, ये स्वग्रही है, ठीक है। तो और यहाँ पर ये जो फिफ्थ हाउस लॉर्ड है, जो आपके पास स्किल है, स्किल हाउस नंबर दस और नंबर ग्यारह जो देखें, ग्यारह का मतलब हो गया शनि। शनि देखिए यहाँ पर सीधा इन्वॉल्वमेंट है लगन के ऊपर, शुक्र शनि का कॉम्बिनेशन। अब इसमें बहुत इंपॉर्टेंट क्या है, नक्षत्र। तो यहां आप देख रहे हैं शुक्र शनि बुध, ये सब तीनों के तीनों ऑल इन मंगल नक्षत्र चित्रा में है। ये बुध, ये बारहवें घर का स्वामी जो है, ये चित्रा नक्षत्र बारहवें घर का वो है, और ये चित्रा नक्षत्र में होने से शुक्र शनि और बुध का ये कॉम्बिनेशन होने से ये आज पिछले पंद्रह साल से एक सैलून इनका अपना है और उसमें ये प्रॉपर तरीके से स्टाफ रख करके काम कर रहे हैं। मैं इनकी अब एक नक्षत्र चार्ट दिखाता हूं ताकि आपको क्लियर हो, जो मैंने इधर आपको नक्षत्र बताए शुक्र शनि और बुध के, वो आपको क्लियर होंगे। मित्रों ये स्लाइड थोड़ी बड़ी हो गई, लेकिन चलिए मैं आपको बताता हूं क्योंकि ये दिखाना बहुत ज़रूरी है। देखिए यहाँ पर शुक्र शनि, ये देखिए चित्रा, ये मैंने टिक किया हुआ है, देखिए ये चित्रा, ये चित्रा, ठीक है, ये मंगल, मंगल के नक्षत्र में, और इधर बुध को देखिए, बुध भी चित्रा में, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम बुध, शुक्र और शनि, ये तीनों, ये इंपॉर्टेंट होता है कि एक ही नक्षत्र में हो, तो अभी आप राजयोग उस तरीके का लेंगे। और बाकी जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है सर्वष्टक वर्ग पॉइंट, फिर अरुधा लगन, नम्मान चार्ट, बहुत सी चार्ट और एडिशनल चेक करनी पड़ती है। ये तो बेसिक एक स्लाइड बना रहा हूँ कुछ मिनट की, तो उसमें बहुत से विषय तो नहीं ले पाऊंगा, बहुत सी डिटेल में तो नहीं ले पाऊंगा, लेकिन बेसिक चीज़ें आपको जो है वो पता चल जाएगी। बाकी आप अपनी चार्ट हमको दिखा सकते हैं। मित्रों एक एग्जाम्पल और लेता हूं ताकि आपको क्लियर हो। ये एक चार्ट है, ये भी एक सैलून की मालकिन है, मालिक हैं, उनकी ये चार्ट है। इसमें कॉम्बिनेशन देखिए, यहाँ पे ट्वेल्थ हाउस लॉर्ड, ये जो लाल एरो मैंने की है, ये देख रहे हैं आप लाल एरो, ये लाल एरो सूर्य इसका स्वामी, ये सूर्य यहाँ पर बैठा हुआ है, बुध लगन का स्वामी, ये इन्वॉल्वमेंट साथ में बैठे हैं, ये दोनों के दोनों साथ में युति बना के बैठे हैं, ट्वेल्थ हाउस का इन्वॉल्वमेंट है। और सबसे इंपॉर्टेंट देखिए यहाँ पे शुक्र राहु शनि, ये सारे सार सबकी युति बन रही है। और यहाँ पे इनकम हाउस का स्वामी ये चंद्रमा यहाँ पर शुक्र की वृषभ राशि में बैठा हुआ है, और शुक्र देखिए शुक्र, राहु और शनि, जो मैंने एट्थ हाउस बोला था, ये पूरा कॉम्बिनेशन शुक्र राहु शनि, ये जो ब्लू और ब्लू आप देख रहे हैं, जो हाईलाइटर से हाईलाइट किया है, ये दिखाने के लिए कि शुक्र शनि और राहु ये तीनों का कॉम्बिनेशन है। तो शुक्र बहुत इंपॉर्टेंट प्लेनेट है, शनि बहुत इंपॉर्टेंट प्लेनेट है, बुध एंड ये ट्वेल्थ हाउस जो मैंने यहाँ बताया ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर मित्रों ये सर्वष्टक वर्ग चार्ट ये आप जो देख रहे हैं ये सब बननी बनाई जाती है, आत्मा कारक, अमत्या कारक, ये सारी कराकांक्षा चार्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप किस टाइप का प्रोफेशन करेंगे। तो ये सारी चीज़ें देखनी बहुत इंपॉर्टेंट है, तब एक्यूरेट आंसर आता है। तभी मैं आपको कहूँगा कि आप सैलून में जो है 20-25 लाख 30 लाख जो भी आपने एक बड़ी इन्वेस्टमेंट करनी है वो फ्लॉप नहीं होनी चाहिए, उसमें आपको सक्सेस अवश्य मिलनी चाहिए ताकि आप फेलियर ना हो। अगर एक एस्ट्रोलॉजर को कुंडली दिखाने के बाद भी अगर आप फेल हो जाते हैं तो फिर तो फिर एस्ट्रोलॉजी करना बेकार है। अब मित्रों देखिए ये उनकी नक्षत्र चार्ट दिखा रहा हूँ ताकि आपको क्लियर हो। इस कुंडली में भी देखिए तो यहाँ पर पहले तो लगन का स्वामी, देखिए लगन जो है ये उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र में है, सूर्य के नक्षत्र में। यहाँ बारहवें घर का स्वामी, जैसे मैंने पीछे बताया, ट्वेल्थ हाउस लॉर्ड का स्वामी उसके नक्षत्र में सोल ही उसी में है, मतलब इनकी आत्मा ही शुरू से ख्वाब ही है कि अपना सैलून खोलना था, बचपन से ही सीखना और खोलना। यहाँ सूर्य और बुध, लगन का स्वामी यहाँ पर बुध और ये सूर्य साथ में कॉम्बिनेशन में है, ठीक है। मेरे ख्याल से क्लियर हो गया होगा आपको। और शुक्र राहु शनि जो मैंने आपको दिखाया है ये सारे एक साथ बैठे हुए हैं, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पर इन पर्टिकुलर चीज़ों को देखना। यहाँ पे देखिए बुध जो है ये प्रोफेशनल हाउस लॉर्ड भी है, नंबर तीन मिथुन, और यहाँ पे जो स्किल का कारक प्लेनेट है शनि, वो यहाँ पर बैठा हुआ है आ, नंबर आठ मंगल की राशि में, यहाँ नंबर एक मेष राशि में शुक्र शुक्र राहु। तो ये शनि शुक्र और राहु का कॉम्बिनेशन बन गया, ठीक है। और शनि यहाँ पे वक्री भी है। तो ये कॉम्बिनेशन देखे जाते हैं मित्रों, तब एग्जैक्ट प्रिडिक्शन निकल के आती है। अन्यथा देखिए देश में ज्योतिष के नाम पे बेवकूफ़ बनाने वाले बहुत बैठे हैं, कोई इतना डीप रिसर्च नहीं करता है।
ज्योतिष विद्या क्यों बदनाम हुई? अक्सर लोग गली कूचे के इक्कीस, इक्यावन और एक सौ एक वाले पंडित जी ज्योतिष के पास जाते हैं और यह उम्मीद करते हैं कि चंद मिनटों में उनका पूरा भविष्य सही सही बता देंगे। यह भी देखने में आया है कि हमारे देश में मंदिर में पूजा करने वाला गेरुआ कपड़ा पहनने वाले पंडित जी को भी लोग ज्योतिष समझ बैठते हैं और अपने ग्रहों के बारे में उनसे जानकारी लेने की कोशिश करते हैं। इक्कीस और इक्यावन के चढ़ावे की वजह से मंदिर में पूजा करने वाला पंडित जी भी रोज के दो चार पाँच सौ कमाने के लिए उल्टा सीधा ज्योतिष करने लगता है।
उस मंदिर के पंडित की वजह से समस्त ज्योतिष विद्या ही बदनाम हो जाती है। मेरा अनुभव यह है कि किसी की भी कुंडली को अध्ययन करने के लिए कम से कम तीन से चार घंटे चाहिए एवं केवल एक लग्न कुंडली से प्रिडिक्शन नहीं हो सकती। समस्त नक्षत्रों, उनकी डिग्री, उनके पद, महादशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतरदशा, सूक्ष्म दशा और डिविजनल चार्ट, इन सब का अध्ययन करने के पश्चात ही एक्यूरेट प्रेडिक्शन की जा सकती है, जिसके लिए मैं पाँच हजार फीस क्वालिटी प्रिडिक्शंस की वजह से ही चार्ज करता हूँ। हमसे जुड़ने के लिए हमारे WhatsApp नंबर नौ।